अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Siyani, जहां पर Siyani किरण ने सबके मकाफ़ात अदा किए तो उजाला का भला कैसे नहीं करेगी। अब इब्रार से शादी तो उजाला का मकाफ़ात ही इसके लिए बन जाएगा, कुदरत इसे इंतकाम लेगी। जैसे उजाला का प्राइस बॉन्ड इसने छीना था, सब कुछ इससे छीन जाएगा। जैसे उजाला की रजवान से शादी करवाई थी, रजवान हर वक्त उस पर तशद्दुद करता था, हर वक्त उसको मारता था, ऐसा ही तो अबरार होगा। वीडियो को मुकम्मल देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप आसानी से देख सकें। माहिरा आखिरकार अपनी चालों में कामयाब हो ही गई, किरण को शादी के लिए मना ही लिया। किरण की जैसे ही हाँ होती है, किरण शादी के लिए मानती है, फ़ौरन ही वो इब्रार को फ़ोन कर देती है और पूछने लगी, क्या हर हम यूके कब जाएंगे, क्या मैं यूके चली तो जाऊंगी? अब इब्रार मुस्कुराने लगता है, आपको यूके जाने की बहुत जल्दी है। ऐसे में किरण कह देती है, मुझे यहाँ की परेशानियों से तंग आ गई हूँ, मैं यहाँ से अब पीछा छुड़ाना चाहती हूँ, यहाँ पर बहुत मुश्किल वक्त देखा है मैंने। इब्रार इसे यकीन दिलाता है बहुत जल्द वो उसको यूके ले जाएगा, बस डॉक्यूमेंट्स बनने का वेट करना पड़ेगा। आखिरकार इब्रार अपनी बारात लेकर किरण के फ्लैट में पहुंच ही जाता है। इनका निकाह होता है और फिर किरण रुखसत होकर इब्रार के पास आ जाती है। अब किरण को यहाँ पर बेड पर बैठे वो वक्त भी खूब याद आया जब वो ज़रबाब की दुल्हन बनी थी। आज बेड पर बैठे सब कुछ सोच रही है कि ज़िंदगी ने उसके साथ क्या खेल खेला। वो जो इतनी Siyani बनी फिरती थी, आखिरकार वो ज़िंदगी के हाथों हार ही गई। किसी का बुरा करने वाले के साथ तो कभी भी अच्छा नहीं होता, ये किरण की सूरत में हमें साफ दिखाई देता है। जैसे ही इसने उजाला से उसका प्राइस बॉन्ड छीना था और उसी दौलत से इसने अपनी शादी की थी, अपना घर बसाना चाहा था, वो घर तो कभी बस ही नहीं सका। अब यहाँ पर मायरा अबरार को साफ साफ कह देती है, बिल्कुल भी किरण की चिकनी चुपड़ी बातों में आने की ज़रूरत नहीं। वो जो अपनी पहले शोहर की नहीं हो सकी, बच्चों की नहीं हो सकी, वो तुम्हारी भी कभी नहीं होगी। इब्रार तो मायरा से भी ज़्यादा तेज़ है, कहने लगा मुझे इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं, मुझे इंटरेस्ट है तो सिर्फ फ्लैट में, इसकी रकम में। जैसे ही मेरे हत्थे सब कुछ चढ़ेगा मैं इसको फ़ौरन फारिग कर दूंगा, मैंने भला इसको रख के क्या करना है। ऐसे में हम जानते हैं कि किरण का तो बहुत ही बुरा हाल होने वाला है। जैसे रजवान उजाला को बात बेबात मारा करता था और उस पर ही अपना गुस्सा उतारता था, ऐसे ही इब्रार अब किरण के साथ करेगा। जब भी कुछ बात नहीं मानेगी, पैसा नहीं देगी तो हर वक्त उससे मार खाती रहेगी। अब तो किरण का बड़ा ही बुरा हाल हो चुका है। किरण का सारा बनाव सिंगार, सारी शॉपिंग, सारे रेस्टोरेंट्स अब ख़त्म हो चुके हैं। अब इसे पता चला ससुराल क्या है और ससुराल के झंझट क्या हैं। फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या कहते हैं? क्या किसी का बुरा करें तो वाकई ही किसी की आहें हमें उजाड़ के रख देती हैं? ये हकीकत है। आप इसे कितना एग्री करते हैं ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।